Hello and welcome everyone, स्वागत करता हूं आप सभी का Jeet Foundation Classes में। प्यारे साथियों, कल स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में माननीय मुख्यमंत्री जी का शिक्षक भर्ती को लेकर एक बहुत बड़ा आ, मतलब सकारात्मक भाषण आया और उसके बाद से ही कई सारे कयास शुरू हो गए, कई सारे अटकलें लगने लगी, जिसमें कल से स्टूडेंट ना बहुत सारे फ़ोन करके मैसेज करके मुझसे चीज़ों को जानने की भी कोशिश कर रहे हैं कि सर वैकेंसी कब तक होंगी, क्या व्याख्याता के पद आएंगे नहीं आएंगे। तो इन सारे सवालों पर ना आज हम एक विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियोस को आप लोग अंत तक देखिए। आपके जितने भी सवाल हैं, जो भी आपका कॉन्फिडेंस लूज हो रहा है, यकीन कीजिए इस वीडियो के बाद ना आप बहुत सकारात्मक फील कर पाएंगे। तो चलिए एक एक सवाल को हम लोग गिनते हैं और आराम से उस पर बात करते हैं। पहला सवाल यह है कि वैकेंसी कब तक होने की चांसेस हैं। तो आप ध्यान से समझिए इस बात को, थोड़ा एज ना गणित लगाते हैं हम लोग इसमें। आप सबको पता है कि अगले साल 2023 में छत्तीसगढ़ में आप सबको पता है कि चुनाव होने हैं, जो कि नवंबर दिसंबर के महीने के आसपास संपन्न होगा। तो ऐसे में आपको पता है कि जब भी चुनाव होता है उससे कुछ महीने पहले ही कोई भी वैकेंसी, कोई भी नियुक्ति या कोई भी लाभ का अवसर प्रदान नहीं किया जाता है। मतलब आप मान के चलिए कि मैं बात नियुक्ति की कर रहा हूं ना, कि अगर सरकार कोई भी वैकेंसी कंडक्ट कराती है तो उसको आ, आप मान के चलिए कि जून जुलाई के आसपास आपको ज्वाइनिंग लेटर देना है। बात जब ज्वाइनिंग लेटर की होती है ना, तो ये चार चरणों में होता है, ठीक है। आप आज से मान लीजिए कि अभी बीच में एक र्यूमर उड़ गया था ना कि अगले तीन महीने तक कोई एग्जाम नहीं होगा। ऐसा र्यूमर उड़ने के बावजूद भी आप नोटिस करेंगे ना, मैं हर चीज पर नजर रखता हूं जो भी मेरे स्टूडेंट के लिए जरूरी होता है। चार बड़ी बड़ी नोटिफिकेशन उसके बाद आई हैं, चार बड़े बड़े कमिटमेंट आए हैं, तो फिर आप उस पर मत फंसिए। अभी आपको पता है सीजीटीईटी का एग्जाम अगले एक डेढ़ महीने में फॉर्म ओपन होगा, उससे ठीक बीस पच्चीस दिन के बाद आपको teacher_vacancy के लिए ओपन कर दिया जाएगा। कारण है क्योंकि मजबूरी है। अगर आपका teacher_vacancy का नोटिफिकेशन जितना जल्दी आएगा तभी आप लोग का एग्जाम कंडक्ट होगा। और आप सबको पता है जब भी नोटिफिकेशन आएगा वहां से एक से डेढ़ महीने में आप लोग का एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, समय ज्यादा मिलेगा नहीं। और जब एग्जाम होगा उसका एक से डेढ़ महीने बाद आपका रिजल्ट आएगा, क्योंकि लाखों एस्पिरेंट है, कॉपी चेक होने में समय लगता है। जब रिजल्ट आ जाएगा तो फिर उससे एक महीने डेढ़ महीने के बाद आप लोग का वेरिफिकेशन की प्रक्रिया शुरू होगी। और जब वेरिफिकेशन की प्रक्रिया संपन्न हो जाती है तब आप लोगों को थोड़ा समय लगता है और आप लोग को महीने दो महीने बाद आप लोग को फाइनली आपकी ज्वाइनिंग कराई जाती है। और ये सारा प्रक्रम, ये सारा प्रक्रम आने वाले छह से आठ महीने के अंदर सरकार को कराना पड़ेगा। तो आप इतना मान के चलिए कि चार चरण है, नोटिफिकेशन निकलना, एग्जाम कंडक्ट कराना, वेरिफिकेशन होना और ज्वाइनिंग देना। इन चार चरणों में अगर बीच में एक एक डेढ़ डेढ़ महीने का भी गैप है ना, तो ये छह महीने का समय ले रहा है। तो इतना समझ लो कि भैया जून तक तो अगर मैं अगले साल से अगर मान लो दिसंबर में भी एग्जाम होता है तब भी ये जून चले जाएगा। तो एग्जाम जितने भी एग्जाम अभी पेंडिंग में है वो आपके पास इतना समझ लो बस एक महीने डेढ़ महीने का फ्री स्पेस है। इसको आप लोग ना सो के बर्बाद कर दो कि वैकेंसी नहीं आ रही है, वैकेंसी नहीं आ रही है। जब वैकेंसी चालू होंगी ना, भड़बड़ा के चालू होंगी और आपको समय तक नहीं मिलेगा संभलने का।
क्योंकि समीकरण ही ऐसा बन गया ना, अगले साल चुनाव है और हर साल हर, हर सरकार चाहती है कि भैया अंत भला तो सब भला। एक चीज हमेशा जान लेना, कभी भी किसी भी राज्य के एग्जाम्पल ले लो, जैसे पिछले साल यूपी का इलेक्शन हुआ, आप राजस्थान का इलेक्शन हुआ था, छत्तीसगढ़, खैर ये तो एक ही साथ होते हैं, पर जब भी चुनावी वर्ष आता है तब सरकारें वैकेंसी का पिटारा खोल देती हैं। तीन प्रमुख वैकेंसीज होती हैं जिनमें सबसे ज्यादा एस्पिरेंट भाग लेते हैं। एक तो आपका आता है पुलिस। पुलिस की भर्ती होनी बहुत जरूरी है क्योंकि इसमें हर स-, हर मतलब कैटेगरी के स्टूडेंट पार्ट करते हैं, चाहे वो आर्ट्स बैकग्राउंड के हो या कॉमर्स वाले हो या आपके maths बायो वाले सेगमेंट के हो, ठीक है। दूसरा आता है आप लोग का स्वास्थ्य विभाग, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग पे जितना ज्यादा काम उसका डबल फायदा होता है, लोगों के नजरों में भी एक अच्छा इंप्रेशन जाता है। और तीसरी होती है शिक्षक भर्ती। शिक्षक भर्ती एक महत्वपूर्ण भर्ती है। कारण यह है क्योंकि शिक्षक भर्ती का लोग लंबे समय से इंतजार करते हैं और साथ ही साथ हमारे समाज का एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है जो स्वयं को शिक्षक और प्रोफेसर के रूप में देखना चाहता है। मेरे पहचान में भी ऐसे एक से एक लिटरली टैलेंटेड स्टूडेंट है, स्पेशली फीमेल कैंडिडेट्स, वो शिक्षक बनने के लिए बहुत ज्यादा ना अंदर से हतो वो रहती हैं, उत्साहित रहती हैं, ठीक है। तो मैंने देखा है कि वो लोग चाहे तो एडमिनिस्ट्रेटिव के जॉब क्लियर कर सकते हैं, बावजूद उसके ना उन्होंने तय किया है कि वो शिक्षक बनेंगे, प्रोफेसर बनेंगे। और ये सबसे खूबसूरत है समाज की, यही तो खूबसूरती है कि जब टैलेंटेड लोग ना अच्छे पदों पे शिक्षक बनते हैं तब तो जाके शिक्षा का ना जो रीढ़ की हड्डी है हमारे देश की शिक्षा की, वो मजबूत होगी, समाज में शिक्षा का प्रसार होगा। तो आप इतना समझ लीजिए कि शिक्षक भर्ती तो बहुत जोर से होगी, ठीक है। दस हज़ार पदों पे अनाउंसमेंट हो चुका है। आप सबको ये भी पता है कि छत्तीसगढ़ में अभी तत्काल में भी देखा जाए ना तो तीस चालीस हजार शिक्षकों के पद अभी रिक्त हैं। पहले जो चौदह हज़ार पाँच सौ अस्सी पदों पे वैकेंसी हुई है उसमें भी अभी तीन हज़ार पद वैलिड कैंडिडेट नहीं मिले, पात्र अपात्र नहीं मिले, इस तरीके से वहां पर भी नियुक्ति नहीं की जा पाई। तो वैकेंसीज तो बहुत सारी हैं, वैकेंसीज तो बहुत सारी हैं, तो आपको समय तो गंवाना नहीं है। अब ये सवाल आता है जो अभी अटकलें चल रही हैं, संभावनाएं चल रही हैं कि सर व्याख्याता के पद आएंगे कि नहीं। तो देखो, अमूमता तो ऐसा कभी देखने में नहीं मिला है कि शिक्षक सहायक शिक्षक की भर्ती और व्याख्याता ना आए। एक्चुअल में माननीय मुख्यमंत्री जी के भाषण में भी ऐसा कोई संबोधन था नहीं। उन्होंने शिक्षक भर्ती की बात की, लोग बोल रहे हैं उनमें व्याख्याता नहीं बोला। अरे कभी भी कोई भी जो भी बड़े अधिकारी होते हैं या बड़े नेता होते हैं वो शिक्षक भर्ती की बात करते हैं, वो, वो ऐसा थोड़ी बोलेंगे व्याख्याता, सहायक शिक्षक, शिक्षक, ऐसा नहीं बोला जाता है। तो आप समझिए, और ये, ये पूरा का जो र्यूमर चालू हुआ है ना, ये इसलिए हुआ क्योंकि एक बयान आया है और उसमें एक न्यूज़ चैनल की ओर से एक आर्टिकल पब्लिश हो गया है। तो भैया हम समझिए बात को, सब संभावना है, मैं भी उस पर अपनी तरफ से कोई व्यक्तिगत राय नहीं रखूंगा, पर ऐसा बहुत कम देखने मिला है क्योंकि दस हज़ार पद हैं, बहुत होते हैं ये। तो ऐसा बहुत रेयर है कि हजार पद व्याख्याता को ना मिले। अब मान लो नहीं भी आता है, मान लो नहीं भी आता है तो भी ये साफ स्टेटमेंट रखा गया है कि व्याख्याता की आगे समय चलकर भर्ती होगी। तो अगर आप लोग व्याख्याता के पद आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, अगर आप तैयारी छोड़ेंगे तो आप सबको पता है व्याख्याता का सिलेबस ना छोटा सा तो है नहीं, अगर अचानक से वैकेंसी आई, क्योंकि वैकेंसी जब भी आएगी झटके पे आएगी, आपको समय मिलेगा नहीं, ठीक है। अगर teacher vacancy लॉन्च होती है जिस दिन और उसमें व्याख्याता के पद आ जाते हैं, तब आप क्या कर पाएंगे? आपके तो डेढ़ महीना ऐसे ही लैप्स रहेंगे। इसलिए मैं आप सबसे हम्बल रिक्वेस्ट बोलूंगा कि आप अपनी पढ़ाई को जारी रखिए। अब ये सवाल भी बहुत से स्टूडेंट ने मुझसे पूछा कि सर चलिए मान लीजिए व्याख्याता की पद आएगी नहीं आएगी, संभावनाएं हैं, अटकलें हैं, मैं भी उस पर ज़्यादा आप लोग का ध्यान नहीं आकर्षित करूंगा क्योंकि जो संभावनाएं हैं वो संभावनाएं हैं, ठीक है। बट मैं इस बात को अवेयर कराना चाहता हूं कि अगर अचानक से दस हजार पद है, छोटा मोटा पद नहीं है, ठीक है, इसमें अगर व्याख्याता के पद आ गए तब आप कुछ कर नहीं पाएंगे, ठीक है, लेट हो चुका रहेगा। और ये वैकेंसीज ना आपको हर साल नहीं मिलने वाली हैं, और अगले साल चुनाव है तो वैसे भी पता है कुछ समय के लिए चीज़ें रुक जाती हैं। तो भैया अगर आपके सपने हैं, आप सच में शिक्षक बनना चाहते हो, तो फिर आप ना अपनी तैयारी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ मत करो। अब कुछ सवाल ये पूछा जाता है बच्चों से कि सर मान लीजिए हमने बैच ले लिया, हमने किसी भी इंस्टीट्यूट में जैसे आपने बैच ले लिया, आपने उसका पेमेंट कर दिया और बाई चांस वैकेंसी नहीं आई तो, तो हमारे तो पैसे गए। तो प्यारे साथियों मैं इस बात का ना बड़ा अच्छे उत्तर देना चाहूँगा कि जब भी आप कोई भी कोर्स लेते हो ना, क्योंकि देखो छत्तीसगढ़ में हर साल cgpsc का एग्जाम होता है, ज्यादा से ज्यादा सौ पदों पे वैकेंसी निकलती है और हजारों हजार स्टूडेंट तो आपको बिलासपुर रायपुर में आप लोग को बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन में देखने मिल जाएंगे, और वो लोग कितना मोटा मोटा फीस भरते हैं अंदाजा भी नहीं है आप लोग को, आप लोग भी भरे होंगे तो आपको पता होगा, ठीक है। केवल सौ से कम पदों पे होती है सारी वैकेंसी फिर भी, तो वहां तो आप नहीं सोच रहे हैं। आप क्या सोच रहे हैं कि भैया मान लीजिए हमने फीस पे कर दिया और वैकेंसी नहीं आई तो क्या होगा। तो प्यारे साथियों आपको ये बात समझना पड़ेगा कि आप किसी भी इंस्टीट्यूट से जुड़ते हैं, ठीक है, किसी भी इंस्टीट्यूट से आप उसको जब भी फीस पे कर रहे हैं ना, तो आपका मोटिव या आपकी महत्वाकांक्षा क्या है कि वो जो भी पर्टिकुलर शैक्षणिक संस्थान है वो आपको क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करे, प्लस आपको पीडीएफ नोट्स दे, प्लस आपका टेस्ट सीरीज टाइमली कंडक्ट कराए, सारी चीज़ों को मेंटेन रखे ताकि आपका एक प्रॉपर मार्गदर्शन में आप चलें और आप अपने सपनों को साकार कर पाएँ। और स्टूडेंट और इंस्टीट्यूट के बीच का रिलेशन भी यही है, इंस्टीट्यूट की भी ये जिम्मेदारी है कि स्टूडेंट के सपनों को साकार करने में वो जितना यथासंभव हो सके अपना बेस्ट दे। और हम भी इसीलिए हमारी ओर से भी देखो, जीत फाउंडेशन मैंने पहले ही बोला है हमेशा आपके साथ कदम से कदम मिलाने के लिए है ना, ठीक है। हमने क्या किया है कि चलिए अभी मान लीजिए व्याख्याता के पद आते हैं या नहीं आते हैं, अभी अगर आप देखेंगे तो 15 अगस्त से लेके 20 अगस्त तक मैंने आप लोग के लिए एक ऑफर ला रखा है, फ्लैट 75% ऑफ चल रहा है, जिसमें पूरा का पूरा जो आपका व्याख्याता वर्ग एक वर्ग दो है वो आपको केवल चौदह सौ निन्यानवे रुपये में पड़ रहा है। पूरा पीडीएफ नोट्स, पूरा आपका study material, high quality videos, और इतना मैं भरोसा करके बोल सकता हूं ना कि जो भी हमारे यहाँ बैच ज्वाइन कर रहा है उसका ज्यादातर स्टूडेंट जो लोग सेलेक्ट होंगे ना शिक्षक भर्ती में दस हजार पदों में, वो हमारे इंस्टीट्यूट से होंगे, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी रिजल्ट देकर आ रहे हैं।
और जो लोग भी जुड़ रहे हैं आप उनसे पूछ सकते हैं कि क्या लेवल हम लोग रखते हैं, क्योंकि पेपर 2019 का वैकेंसी देखेंगे ना तो इतना सरल पेपर अब आ नहीं रहा है कि सीधे सीधे आप नॉर्मल बुक्स को पढ़ के चले जाएंगे और आप जाके वहां पर परफॉर्म कर लेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि हम उतर गए हैं ना अगर teacher_vacancy में, तो आप यकीन मान लीजिए कि कंपटीशन तो ऐसे ही बढ़ चुका है। मैं पूरे भरोसे से बोल सकता हूं कंपटीशन बढ़ चुका है। जो ज्यादातर स्टूडेंट सेलेक्ट होंगे वो Jeet Foundation Classes से होंगे। इनफैक्ट जो टॉप 10 में ज्यादातर स्टूडेंट आएंगे वो भी Jeet Foundation Classes से आएंगे, क्योंकि मुझे भरोसा है मेरे छात्रों की मेहनत पे और मेरे साथ इतने वर्षों के अनुभव पे और मेहनत पे। तो आप यकीन कीजिए, अगर आपको जुड़ना है तो आप जल्दी से जुड़िएगा। और हमने जो वर्ग 2, वर्ग 3 ये सारे के सारे शिक्षक हैं, इनका फीस क्या कर दिया है अभी फ्लैट 75% ऑफ करके आपको 15 अगस्त से लेकर 20 अगस्त तक नौ सौ निन्यानवे रुपये में प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आप इतना समझिए कि वैकेंसी जैसे आप लोग को जो डर लग रहा है, तो डर लगने का क्या ही औचित्य है। आपके अगर चीजें जाए भी तो वो कितनी चीजें जा रही हैं आपकी, 1500 रुपये, 1000 रुपये, और क्या जा रही हैं चीजें, समझ में आ रही बातें। और इस कं-, इस लोवेस्ट क्वालिटी में आपको इस लेवल का पढ़ाई मिलेगा ना कि जिस भी दिन वैकेंसी आएगा आप उस दिन अपने आप को ठगा हुआ महसूस नहीं करोगे कि अरे यार मैं तो सोचते रह गया और यहाँ पर चीज़ें अचानक से बदल गई, ठीक है, तो फिर वहाँ पर फिर आप झटका खा जाओगे। इसलिए जितने भी स्टूडेंट हैं, मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है, ठीक है, आपको जहाँ से मन है आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। हालांकि हमने भी अपने स्तर से पूरे डेमो लेक्चर्स डाल रखे हैं और मुझे ये पूरा भरोसा है कि रिजल्ट तो हम देंगे, क्योंकि ऑलरेडी हम cgpsc रैंक 1 देकर आ रहे हैं, ठीक है। उसमें भी पूरा का पूरा ये cgpsc principal class 1 class 2 officer में एक तिहाई सीट पहले ही प्रयास में cgpsc में एक तिहाई सीट पाने वाला Jeet Foundation Classes है, ठीक है, एक तिहाई सीट पे कब्जा। तो एकेडमिक्स में आप इतना रख सकते हैं कि हम अपनी चीज़ों को लेकर बहुत ईमानदार हैं और जितनी भी चीज़ें हम कवर करा देंगे उससे बाहर एग्जाम में पेपर आ जाए ऐसा होता नहीं है। जिन लोग भी पिछले एक साल के सफ़र में जो लोग मुझसे पढ़े हैं वो ये बात बहुत बखूबी जानते हैं। तो मैं अपने तरफ से आश्वस्त कर सकता हूं और इतने नॉमिनल चार्ज में हम आपके लिए रख रहे हैं कि भैया अगर मान लीजिए, आ, कुछ अटकलें जो चल रही हैं, अगर वो, आ, ऐसा हमारे यथासंभव चीज़ें सब ना हो पाए तो भी हम लोग को अफसोस करने जैसा तो कोई सीन रहेगा नहीं। पर हाँ, तैयारी नहीं करेंगे, एक अच्छे जगह से मार्गदर्शन लेकर तैयारी नहीं करेंगे, समय के साथ खुद को अवेयर नहीं रखेंगे, तब देर हो जाएगा, क्योंकि वैकेंसी अब भड़बड़ा के आएंगी और वैकेंसी के बाद एग्ज़ाम, एग्ज़ाम के बाद वेरिफिकेशन, इन सब के लिए अब ज़्यादा समय बचा नहीं है। और हर सरकार चाहती है कि अंत भला तो सब भला, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो भी वैकेंसीज अभी आ रही हैं ये सीधा-सीधा आप लोग के 2023 के चुनाव को प्रभावित करने वाला है। तो सरकार चुनाव को लेकर तो बहुत सचेत है और आपके सपनों को भी लेकर सचेत है। तो आप यकीन कीजिए, आप जल्दी से जल्दी बैच से जितना ज़्यादा इनरोल हो सकते हैं इनरोल हो जाइए। ऑफर 15 अगस्त से लेकर 20 अगस्त के बीच में ही है, जिसमें से आप समझ लीजिए कि आपके एक दिन तो जा चुके हैं। फ्लैट 75% ऑफ का हम लोग ऑफर दे रहे हैं, क्योंकि Jeet Foundation Classes का पूरा प्रयास ही यही है कि आप, आपकी तैयारी अल्टीमेटली रिजल्ट में कन्वर्ट हो।
ठीक है। अरे वैकेंसीज आ रही है नहीं आ रही, आप सीखोगे तो चीजों को। ये तो बोला गया ना कि इसकी वैकेंसी व्याख्याता की वैकेंसी बाद में कराई जाएगी, और कराई जाएगी तो इसी साल कराई जाएगी, नहीं तो चुनाव हो गया, फिर चुनाव का रिजल्ट कौन जानता है, वो भी एक भविष्य की बातें हैं। तो भैया सरकार इसी साल कराएगी, तो तब आप पीछे मत छूट जाओ, क्योंकि व्याख्याता का सिलेबस है बहुत बड़ा, ठीक है, दो साल का पूरा पढ़ना पड़ता है। और ये जो science वाले हैं ना, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो maths वाले, आपको भी पता है कि बहुत छोटा सिलेबस होता नहीं है, दो साल का सिलेबस, जबकि गैप आ चुका है, उसको मेंटेन कर पाना, रिवीजन मेंटेन करना बहुत टफ बात है। तो साथ में आपको चलना होगा और अभी से ही आप लोग को तैयारी में लगे रहना पड़ेगा। दिमाग से इन अटकलों को निकाल दीजिए कि क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है। दिमाग में इस बात को डालिए कि आपको अभी क्या करना चाहिए। खुद से सवाल कीजिए कि भैया वैकेंसीज तो आएंगी, दस हजार पद बहुत ज्यादा होता है, क्या होगा नहीं होगा, किस विभाग, किस सेगमेंट की वैकेंसी आ रही है नहीं आ रही है, तैयारी में रहोगे तभी सफल हो पाओगे, ठीक है। और हमारे तरफ से भी, हमारे पूरे परिवार की तरफ से भी सबसे ज्यादा आपको जितना यथासंभव सपोर्ट हो सकता है हम पूरा करने की भी कोशिश कर रहे हैं। बस आप लोग जल्दी से जल्दी बैच को इनरोल कीजिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा दीजिए। तो होप सो आपके और भी जो भी सवाल रहेंगे, ठीक है, आप लोग टाइमली मैसेज कर दीजिएगा, कॉल करने से थोड़ा बचिएगा, और मुझे जितना भी उसमें लगेगा मैं समय समय पर आप लोग के लिए वीडियो लाते रहूंगा। सकारात्मक सोच के साथ मैं बार बार बोल रहा हूं, क्या होगा वो सोचना छोड़ दीजिए, समय नहीं मिलेगा। जून से पहले सारी चीजें आपकी पैक कर दी जाएंगी, आपकी नियुक्ति हो जाएगी। तो भैया भड़बड़ा के ना क्रिस्टल क्लियर हो गया, समय के साथ आपको चलना पड़ेगा। जो समय के साथ नहीं चलता ना, वो कितना भी टैलेंटेड रहे, समय साथ नहीं देता उसका, किस्मत बदल जाती है, ग्रह नक्षत्र उसके खिलाफ हो जाते हैं। तो इस बात को समझिए, क्या होगा छोड़िए, क्या करना है उस पर काम में लग जाइए। क्लासेस चालू हैं, वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन, सहायक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला, सभी की क्लासेस संचालित है। आपको भी कहीं जाके एकदम महंगा महंगा फीस देके खुद को ठगा हुआ महसूस ना करना पड़े करके इस नॉमिनल चार्ज में हम लोग आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं, ताकि आपके बजट पे भी ज़्यादा लोड ना आए और बेस्ट से बेस्ट चीज़ें डिलीवर की जा रही हैं और रिजल्ट तो हम देंगे, ठीक है, ये तो हमारा भरोसा है, मुझे अपने पूरे छात्रों पर भरोसा है। तो मिलते हैं। hostel warden के लिए भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें कि जो hostel warden वाले स्टूडेंट हैं वो लोग भी बहुत लंबे समय से, या एडीओ वाले जो स्टूडेंट हैं या अन्य जो भी भर्ती हैं, जो पुलिस की भर्ती है, तो लंबे समय से बेचारे वो लोग भी इंतजार कर रहे हैं कि भैया फाइनली एग्ज़ाम कब होगा। तो आप यकीन मान लीजिए कि अब वो समय आ चुका है। आपने अभी तक क्या पढ़ा है नहीं पढ़ा है, अब आप लोग को पूरी तैयारी के साथ लग जाना चाहिए, क्योंकि अब फाइनली एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। क्योंकि मैंने पूरा आप लोगों को समीकरण समझाया कि कैसे कैसे किस किस समय के अंतराल के साथ सारी चीज़ें चलने वाली हैं। और हमारे ऐप पर जैसे मैंने आप लोगों को बताया ना कि 15 से लेकर 20 अगस्त तक केवल teacher_vacancy ही नहीं, सारी संचालित जो भी बैचेस है, जिसमें आप लोग का ए सी एफ रेंजर का जो आ, हमारा बैच है, इसके अलावा आपका C G P S C special G S batch है, प्लस आपका hostel warden का जो बैच है वो अभी 749 में चल रहा है, सीधे 75% ऑफ हो गए, सात सौ उनचास रुपये में आप लोग परचेस कर सकते हैं। तो जिन लोग भी अभी भी बैच को इनरोल नहीं किए हैं, आप लोग जल्द से जल्द इनरोल हो जाइए। ये आप ही के लिए ये सारी चीज़ें की गई हैं और ये दो नंबर रहेंगे, इन दो नंबरों पर आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। स्पेशली इस पर कीजिएगा आप लोग अपनी जो भी रिलेटेड इंक्वायरी रहेंगे बैच संबंधी या सारी चीज़ों से, आप इन पे कॉल करके, मैसेज करके चीज़ों के और इन्फॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। तो लिमिटेड टाइम के लिए हम आपको ये सपोर्ट कर पा रहे हैं, ऑफर बोलना गलत बात है, ताकि आपको कहीं भी कोई भी नुकसान ना हो, बेस्ट कंटेंट आपको मिल जाए सबसे कम प्राइस में और आप अपने सपनों को एक कदम और आगे बढ़ जाओ। तो प्यारे साथियों, ये सारे वीडियो को भी आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में भी शेयर कीजिए ताकि उन सभी स्टूडेंट का फ़ायदा हो पाए जो सच में सरकारी नौकरी के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। मिलते हैं, जय हिंद।